हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब फैमिली पर स्वागत है। गाइस आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान की, और आज की टॉपिक रहने वाली प्यारे बच्चों प्रकाश का अपवर्तन। अर्थात हम लोग आज पढ़ेंगे आज की क्लास में अपवर्तन, साथ साथ में अपवर्तन के नियम और कुछ टॉपिकों का अध्ययन करेंगे। प्यारे बच्चों क्लास को स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नया आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। प्यारे बच्चों चलिए लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। भाई आज की सबसे पहली टॉपिक है प्रकाश का अपवर्तन, Reflection ऑफ लाइट। उसको समझाने के लिए हमने पहले से ही कुछ चीजें बना लिया है जिससे कि टाइम की बचत हो और आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। अब समझ समझते हैं कि Reflection ऑफ लाइट यानी प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है। प्यारे बच्चों आप ये, ये एक चीज बताई गई है कि जब जो प्रकाश होता है उसका माध्यम बदलता है, माध्यम बदलने पे प्रकाश की चाल क्या हो जाती है, बदल जाती है। माध्यम बदलने पर प्रकाश की चाल क्या होती है, बदल जाती है। जब प्रकाश की चाल बदल जाती है तो प्रकाश अपने मार्ग से विचलित हो जाता है, अपने मार्ग से हट जाता है। तो इसी घटना को हम अपवर्तन कहते हैं। जैसे क्या होता है कि ये मान लिया जाए ये प्रकाश है, ये एक अभी यहां ये ये मेरा हाथ है, ये समझिए यहां से लेके यहां तक एक माध्यम है। अब जैसे ही हाथ को ये पार करेगा ये दूसरे माध्यम में जाएगा, तो अब जैसे दूसरे माध्यम में जाएगा तो इस मार्कर की या इस प्रकाश की चाल बदल जाएगी। अब चाल बदल जाएगी तो जाना इसको इधर चाहिए था, या तो ये इधर चला जाएगा या तो इधर चला जाएगा। तो इसे ही हम क्या करते हैं, अपवर्तन करते हैं। अर्थात जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से चलकर दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है, जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से चलकर दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो प्रवेश करने के पश्चात वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। यह घटना प्रकाश का अपवर्तन या Reflection ऑफ लाइट कहलाती है। आप समझिए जरा सा, आइए हम यहां देखते हैं चित्र के माध्यम से क्या बताया गया। अब देखिए माध्यम कौन है, दो माध्यम, एक विरल से सघन में प्रवेश करेगी और एक सघन से विरल में प्रवेश करेगी। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों हम लोग विरल से सघन में जब प्रकाश किरणें प्रवेश करती हैं तो उनकी चर्चा करेंगे। देखिए ये मान लेते हैं जो पी ओ है ये आपतित किरण है, पी ओ इसका आपतित किरण है और ओ और पी डैश अपवर्तित किरण है। अब होती क्या है कि देखिए जब कोई प्रकाश किरण विरल से चलकर सघन में प्रवेश करती है, विरल से चलकर सघन में प्रवेश करती है तो वो उसका वास्तविक मार्ग ये है, उसका वास्तविक मार्ग ये है, परंतु ये इस मार्ग को अपना नहीं अपनाती, वो अभिलंब की ओर झुक जाती है और अभिलंब की ओर झुकते हुए बाहर की तरफ चलने लगती है। तो यह घटना Reflection ऑफ लाइट यानी प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। इसको हम समझने के लिए यहां पर प्यारे बच्चों काफी चीजें लिख दी गई हैं, हो सकता है आपको न समझ में आ रहा होगा। तो यहां हम समझते हैं कि ये देखिएगा, ये बाहर से मान लेते हैं ये वाला माध्यम विरल है और ये माध्यम क्या है, सघन है।
अब क्या होता है कि जब कोई प्रकाश किरणें जब तक एक माध्यम में चलती रहती हैं तब तक प्रकाश की चाल नहीं बदलती और न तो प्रकाश के पथ पे किसी भी प्रकार का प्रभाव पड़ता है। अब आपको क्या लग रहा है कि ये वायु, मान लेते हैं विरल आपका वायु है और सघन क्या है आपका कांच है। अब जब ये वायु से कांच में जा रही है तो आपको क्या लग रहा है प्यारे बच्चों? अब देखिए आपको लग रहा होगा कि ये यार प्रकाश किरणें तो ऐसे सीधे निकल जानी चाहिए थी, ऐसे ही जाने चाहिए था, परंतु ये ऐसे सीधे ना जाते हुए ये अभिलंब की ओर एक इस पे एक लंब खींच देंगे तो ये अभिलंब की ओर क्या हो जाएंगे, झुक जाएंगी। तो यह घटना Refraction ऑफ लाइट कहलाती है, प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। अर्थात जब कोई प्रकाश किरण वायु से चलकर कांच में प्रवेश करती है तो वो अभिलंब की ओर झुक जाती है। यहां से हम ये एक चीज बता सकते हैं कि जब प्रकाश किरणें विरल से सघन में जाएंगी तो वो अभिलंब की ओर झुक जाती है। जब प्रकाश किरणें विरल से सघन में यानी वायु से कांच में प्रवेश करती है तो हमेशा वो अभिलंब की ओर झुक जाती है। क्या ये बात क्लियर हो रही है? आइए हम बात करते हैं सघन से विरल की बात करते हैं। जब प्रकाश किरणें यही कांच में से वायु में जाने लगती हैं, कांच से वायु में जाने लगती हैं, तो आप देखिए ये आने वाली प्रकाश किरणें हैं, जैसे ही कांच में प्रवेश और वायु में प्रवेश करती हैं तो प्रकाश की चाल बदलने के कारण ये अभिलंब से क्या हो जाती है, दूर हट जाती है। ये देखिए जाना इनको इस वाले मार्ग से चाहिए था, परंतु ये अभिलंब से क्या हो गई, दूर हट गई। तो यह घटना Refraction ऑफ लाइट यानी प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। तो ये बातें आपको क्लियर हो जानी चाहिए। हमने क्या बताया भैया, प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है कि जब कोई प्रकाश किरण एक समांगी माध्यम से चलकर दूसरे समांगी माध्यम में प्रवेश करता है, यानी वायु में से जल में या जल से वायु में या जल से कांच में या कांच से जल में, किसी भी एक माध्यम में प्रवेश करता है, तो प्रवेश करने के पश्चात वह अपने पथ से, वह अपने मार्ग से विचलित हो जाता है। यह घटना Refraction ऑफ लाइट अर्थात प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। क्या आप संतुष्ट हुए प्यारे बच्चों? चलिए अब आपको प्रकाश का अपवर्तन स्क्रीन पे लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा होगा प्यारे बच्चों, आप वहां से नोट कर सकते हैं प्रकाश के अपवर्तन की परिभाषा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटें हैं, आइए हम उनको समझ लेते हैं। वो देखिए, वो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है प्यारे बच्चों, ये देखिए आपने अभी नोटिस किया कि जब प्रकाश किरणें विरल से सघन में जाती हैं तो वो अभिलंब की ओर झुक जाती हैं, और जब सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब से क्या होती है, दूर हट जाती है। तो ये पॉइंटें हम लोग नोट कर देते हैं। तो गाइस क्या लिखा गया, जब प्रकाश किरणें विरल से सघन में प्रवेश करती है, यहां चित्र में आपको दिखाई पड़ रहा है कि विरल में से चलकर सघन सघन में प्रवेश कर रही हैं, तो सघन में प्रवेश करने के पश्चात ये अभिलंब की ओर क्या हो जा रही है, झुक जा रही है। अभिलंब की ओर क्या हो जाती है, झुक जाती है।
और दूसरे चित्र में आपको दिखाई पड़ रहा होगा कि जब प्रकाश किरणें सघन से विरल में सघन से विरल में प्रवेश करती हैं, अर्थात कांच से वायु में आती हैं, तो वो अभिलंब से क्या हो जाती हैं, दूर हट जाती हैं। प्यारे बच्चों, ये रहा इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब हमारा जो अगला टॉपिक है वो इन सब जो चीजें लिखी गई हैं, ये सब सारे जो पद लिखे गए हैं, इन सब की परिभाषा हम लोग समझते हैं। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहला परिभाषा हम समझेंगे आपतित किरण किसे कहते हैं। चाहे आप इस वाले माध्यम में ले लीजिए, चाहे आप यहां पर देख पा रहे होंगे, यहां पर ये देखिए। अब आपतित किरण क्या होता है प्यारे बच्चों, पहले माध्यम में चलने वाली जो प्रकाश किरणें होती हैं, चाहे पहला माध्यम विरल हो चाहे पहला माध्यम सघन हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। पहले माध्यम में चलने वाली प्रकाश किरणें आपतित किरण कहलाती है। आपतित किरण पी ओ के द्वारा आपको चित्र में दिखाई दिया है प्यारे बच्चों। एक बार फिर से आप समझिएगा कि भैया पहले माध्यम में जो प्रकाश किरणें चलती हैं उसे हम आपतित किरण कहते हैं, और दूसरे माध्यम में चलने वाली किरण को अपवर्तित किरण कहते हैं, जिसे हम ओपी डैश से व्यक्त कर रहे हैं। दोनों चित्रों में आप देख सकते हैं ओपी डैश से व्यक्त किया गया है। तो अपवर्तित किरण क्या होता है, दूसरे माध्यम में चलने वाली दूसरे माध्यम में चलने वाली प्रकाश किरणें अपवर्तित किरण कहलाती है, और चित्र में आपको ओपी डैश से व्यक्त करके दिखाया गया है प्यारे बच्चों। ठीक बात समझे, आपतित किरण और अपवर्तित किरण आप समझ गए। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर एक बिंदु है जो आपको ओ से दिखाई पड़ रहा है। दोनों चित्रों में एक बिंदु ओ है, उसे हम आपतन बिंदु का नाम दे रहे हैं, उसे हम लोग आपतन बिंदु कहते हैं। अब आपतन बिंदु क्या होता है प्यारे बच्चों, ये ध्यान से देखिएगा। आपतित किरण आपतित किरण अपवर्तक पृष्ठ, अब कहेंगे कौन सा अपवर्तक, ये वाला, ये जो पृष्ठ है ये पृष्ठ क्या कहलाता है, अपवर्तक पृष्ठ, या हम कह दें पृथककारी पृष्ठ। पृथककारी पृष्ठ क्यों कहेंगे, क्योंकि ये विरल और सघन को क्या करना है, अलग किया है। यही पृष्ठ विरल और सघन को क्या किया है, अलग किया है। तो हम इसको चाहो तो अपवर्तक पृष्ठ लिख लीजिए, चाहे तो इसे लिख लीजिए पृथककारी। क्या, पृथककारी, पृथककारी पृष्ठ। अब ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चों, पृथककारी पृष्ठ क्या कह रहा है आपसे। देखो, पृथककारी पृष्ठ पर स्थित वह बिंदु जहां आपतित किरण काटती है, या आपतित किरण आपतित किरण पृथककारी पृष्ठ के जिस बिंदु पे आके गिरती है वही बिंदु आपतन बिंदु कहलाता है। अब प्रश्न उठता है कि हाँ, पृथककारी पृष्ठ क्या होता है प्यारे बच्चों, वह पृष्ठ जो दो माध्यम को अलग करता है, एक विरल में एक सघन में। बात समझ रहे हैं? तो एक बार फिर से आप क्लियर कीजिए, आपतित किरण पी ओ, आपतित किरण पी ओ पृथककारी पृष्ठ के जिस बिंदु पे प्रतिच्छेद करेगी उसी बिंदु को आपतन बिंदु का नाम देंगे। जैसे ये प्रकाश हो गया, ऐसे चलते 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 अगर यहां पर आके गिर रहा है तो ये वाला बिंदु आपतन बिंदु कहलाएगा। बात समझ रहे हैं?
अब अब हम समझते हैं प्यारे बच्चों, आपतन बिंदु जान गए। आपतन बिंदु क्या है, ओ से व्यक्त कर रहे हैं हम लोग इस चित्र में, और आपतन बिंदु क्या है यहां पर भी जरा सा समझ लेते हैं। आपतित किरण पी ओ पृथककारी पृष्ठ के जिस बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है या जिस बिंदु पर गिरती है उसी बिंदु को हम लोग आपतन बिंदु का नाम देते हैं। इतना समझ में आया प्यारे बच्चों। अब हम समझते हैं अभिलंब। क्या अभिलंब क्या होता है गाइस, आइए देख लेते हैं। अभिलंब आपको चित्र में दिखाई पड़ रहा होगा। अभिलंब को हम ओ एन दिखा रहे हैं। क्या दिखा रहे हैं, ओ एन या एन डैश भी दिखा रहे हैं। देखिए एन या ओ एन या O N dash, O N या ओ एन डैश दोनों आपके अभिलंब है प्यारे बच्चों। अब यहाँ अभिलंब की डेफिनेशन क्या है, आपतन बिंदु पर, आपतन बिंदु पे खींचा गया जो लंब है, आपतन बिंदु पे जो खींचा गया ये लंब है, यही लंब क्या कहलाता है, अभिलंब कहलाता है। यानी आपतन बिंदु पे खींची गई एक सीधी रेखा ही हम अभिलंब के नाम से जानते हैं। क्या इतनी बातें क्लियर हुई? अभिलंब चित्र में आपको ओ एन और ओ एन डैश से दिखाई पड़ रहे हैं। अब हम समझते हैं जो रेड मार्कर से लिखे गए हैं ये चीजें, आपतन कोण किसे कहते हैं। दोनों चित्र में आपको दिखाई पड़ रहा होगा आपतन कोण यहां पर है। और आपतन कोण को समझने के लिए प्यारे बच्चों जरा सा ध्यान दीजिए, ये आपतित किरण है, ये अभिलंब है। आपतित किरण और अभिलंब के बीच जो बना कोण होता है उसे हम आपतन कोण कहते हैं। इसे स्मॉल I से व्यक्त करते हैं। क्या मैं आपको जो बता रहा हूं वो देखिए, आपतित किरण और अभिलंब, आपतित किरण पी ओ अभिलंब एन ओ के बीच बना जो कोण होता है वो कोण आपतन कोण कहलाता है। इसे हम स्मॉल I से व्यक्त करते हैं। क्या इतनी बातें समझ में आई प्यारे बच्चों? अब हम अगली डेफिनेशन देखें तो यहां भी वही चीज बता रहा है, आपतित किरण और आप अभिलंब के बीच बना कोण आपतन कोण कहलाता है, जिसे हम आई यानी स्मॉल I से व्यक्त करते हैं। अब लास्ट डेफिनेशन बचता है प्यारे बच्चों, अपवर्तन कोण। कौन सी डेफिनेशन? अपवर्तन कोण। वो आपको यहां पर दिखाई पड़ रहा है प्यारे बच्चों। अब देखिए अपवर्तन कोण क्या होता है, अभिलंब और अपवर्तित किरण, अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच बना जो कोण होता है उसे हम अपवर्तन कोण कहते हैं। ये देखिए अभिलंब हो गई, ये हो गई अपवर्तित, इन्हीं दोनों के बीच जो कोण बना है इसे हम अपवर्तन कोण कहते हैं। इसे हम लोग आर से व्यक्त करते हैं। अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच का जो एंगल होगा उसे हम अपवर्तन कोण कहेंगे, इसे हम स्मॉल are से व्यक्त करेंगे प्यारे बच्चों।
तो सारी जो जितने पद इसमें थे सभी पदों का परिभाषा आपको बता दिया गया है। अब आगे की क्लास में कहीं भी आपको कोई भी समस्या नहीं होगा। इसी साथ साथ अगर हम समझना चाहते हैं तो अपवर्तन के नियम को समझ लेते हैं प्यारे बच्चों। किसको? अपवर्तन के नियम को। जिस प्रकार परावर्तन के दो नियम थे उसी प्रकार अपवर्तन के भी प्यारे बच्चों दो नियम हैं। आइए हम उन दोनों नियमों को समझते हैं। उसके लिए हम इसको मूव करेंगे ये नीचे की लाइन। जब हम बात करते हैं अपवर्तन के नियम की, अपवर्तन के मुख्यतः दो नियम है। आपका प्रथम नियम क्या कहता उसे जरा सा चित्र के माध्यम से समझते हैं, और जो डिफिनीशन है वो आपको प्यारे बच्चों यहां पर स्क्रीन पेज पे लिख के दिखाई पड़ रहा होगा। आप पहले समझिए फिर उसके बाद डिफिनीशन को मैचिंग कराइएगा। देखिए प्यारे बच्चों, पहला ये जो आपतित किरण है, देख पा रहे हैं आपतित किरण पी ओ और अपवर्तित किरण ओ पी डैश और खींचा गया अभिलंब, ये तीनों जो है तीनों एक प्लेन में स्थित है, एक समतल में स्थित है। इसे ही अपवर्तन का प्रथम नियम कहते हैं। एक बार फिर से देखो, अब समतल का मतलब प्यारे बच्चों ये सारी जो चीजें हैं ये व्हाइट बोर्ड के ऊपर ही हो रही, ऐसे हम मान लें ऐसे ये प्लेन है, सारी चीजें इसी में हो जाएंगी, इसी में समतल में। तो ये तल और समतल का अंतर, तल का मतलब होता है कि एक ही ओर होता है और समतल मतलब भैया दो दो, समतल का मतलब जो आपके है प्रथम तल और दोनों तल मिला के समतल है, ठीक। और तल तल की बात होती थी केवल एक भाग होता है। परावर्तन में सारी चीजें एक ही ओर होती थी, अपवर्तन में दोनों मिला के हो रहा, तो उसे हम लोग समतल कहते हैं। तो ये होता है प्यारे बच्चों। देखिए आपतित किरण ओपी, अपवर्तित किरण ओपी डैश तथा आपतन बिंदु पे खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही समतल में होते हैं। यही है प्रथम नियम प्यारे बच्चों अपवर्तन का। अब आपको स्क्रीन पे जो दिखाई पड़ रहा था आप वहां से अपवर्तन के प्रथम नियम को लिख लीजिएगा। अब हम बात करेंगे द्वितीय नियम की। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चों? द्वितीय नियम की, सेकेंड लॉ की, कि द्वितीय नियम आपसे क्या कह रहा है। ध्यान से देखिएगा द्वितीय नियम क्या है। यहां पर आपको दिखाई पड़ रहा आपतन कोण आई, यहां पर दिखाई पड़ रहा होगा अपवर्तन कोण आर। तो द्वितीय नियम कहता है आपतन कोण आई, आपतन कोण आई की ज्या, कोण आई की ज्या, ज्या का मतलब होता है प्यारे बच्चों साइन, ज्या का मतलब होता है साइन, तथा अपवर्तन कोण, तथा अपवर्तन कोण। अब अपवर्तन कोण कौन है इसमें? आर है। आर की ज्या, आर की ज्या, ज्या मतलब होता है साइन, आप जान रहे हैं। अब का अनुपात, का अनुपात एक नियतांक होता है, यानी ये बदलने वाले नहीं होते, इस यही है अपवर्तन का द्वितीय नियम। अब आपतन कोण आई की ज्या मतलब साइन आई बटे अपवर्तन कोण आर की ज्या मतलब साइन are बराबर नियतांक, यही है अपवर्तन का नियम प्यारे बच्चों। ये देखिए यन जो है वहां अपवर्तनांक होता है, यन क्या होता है, माध्यम का अपवर्तनांक होता है। अभी हम आगे समझने वाले हैं कि अपवर्तनांक क्या होता है प्यारे बच्चों। उससे पहले आप देख लीजिए, आपतन कोण आई की ज्या मतलब साइन आई तथा अपवर्तन कोण आर की ज्या मतलब साइन are, दोनों का अनुपात, दोनों का रेशियो एक नियतांक होता है। यही अपवर्तन का द्वितीय नियम है प्यारे बच्चों। एक बात और जान लीजिएगा, इसे जो है स्नेल का नियम भी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्नेल का नियम भी कहते हैं। इसे स्नेल के नियम से भी जानते हैं। स्नेल का यही नियम है प्यारे बच्चों। आप इन सब का एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब हम टॉपिक को चेंज करने वाले हैं, तब इसको मूव कर लेते हैं। गाइस आइए हम समझते हैं प्रकाश का उत्क्रमणीयता का सिद्धांत। उत्क्रमणीयता जो ये शब्द है आप लोगों ने केमिस्ट्री में बहुत ज्यादा सुना होगा कि वहां पर प्यारे बच्चों आपको बताई जाती है उत्क्रमणीय अभिक्रिया। एक ऐसी अभिक्रिया जिससे हम लोग कुछ बना रहे हैं फिर उसको उसी पुनः जिस अवस्था से ले गए हैं उसी अवस्था में ला दें, तो ऐसी कुछ अभिक्रिया उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहलाती है। आप लोग उनको केमिस्ट्री वालों से पढ़ा होगा। फिलहाल हम लोगों का काम फिजिक्स पढ़ाना है, तो हम फिजिक्स के बारे में चलते हैं। अब देखिए उत्क्रमणीयता का मतलब वहां होता है प्यारे बच्चों कि जब कोई प्रकाश किरण वायु से चलकर कांच में प्रवेश करती है, जब कोई प्रकाश किरण वायु से चलकर कांच में प्रवेश करती है तो वो अभिलंब की ओर झुकते हुए कांच के दूसरे पृष्ठ पे पड़ती है, और जब कांच से वायु की तरफ जाने लगती है तो अभिलंब से दूर हटते हुए बाहर की तरफ निकल जाती है। ये तो घटना प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। परंतु अगर हम उसी प्रकाश किरण के सामने एक मिरर लगा दें, एक दर्पण लगा दें, तो बाहर निकलने वाली प्रकाश किरणें उसी माध्यम को, उसी रास्ते को अपनाते हुए बाहर की तरफ इधर निकल जाती है। यानी जिस मार्ग से वो प्रकाश किरणें आई रहती है उसी मार्ग से वो प्रकाश किरणें अपवर्तित होते हुए निकल जाती है। यानी हम दूसरे शब्दों में बात करें, यदि इधर आपतित किरण ओ एम है और अगर हम दर्पण लगा दें तो ये जो निर्गत किरण बी और आर मान लेते हैं, जो निर्गत किरण आर यहां माने हैं, अच्छा टी, तो आपतित किरण ओएम और निर्गत किरण बीटी, और जैसे ही हम दर्पण लगाएंगे वैसे ही बीटी आपका आपतित किरण हो जाएगा और ओएम आपका निर्गत किरण हो जाएगा। यानी कहने का मतलब है यदि आपतित किरण ओएम कांच के अंदर प्रवेश करता है और निर्गत किरण बीटी प्राप्त होता है, यदि हम निर्गत किरण के सामने दर्पण लगा दें तो निर्गत किरण आपतित किरण की तरह व्यवहार करने लगता है और आपतित किरण निर्गत किरण के भांति व्यवहार करने लगता है। प्रकाश की इस घटना को उत्क्रमणीयता कहते हैं। आइए हम इसको व्यंजक के रूप में समझते हैं। पहले हम निकालेंगे वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, क्योंकि वायु से कांच में जा रहे हो। फिर निकालेंगे का अगली बार क्या करेंगे प्यारे बच्चों, कांच से वायु में, कांच से वायु में। आइए, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। वायु को लिखते हैं हम एयर, एयर मतलब ए, अपवर्तनांक को एन से व्यक्त करते हैं एन, कांच को ग्लास यानी जी, तो इसे हम ए एन जी भी कहेंगे। ध्यान दीजिएगा, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, ठीक, बराबर हमने पढ़ा था साइन आई, साइन आई बटे साइन are, ये है समीकरण नंबर एक प्यारे बच्चों। ठीक, अब दोबारा हम क्या निकालेंगे, कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक जब यहां से यहां की तरफ जा रहा है। तो अब अगला क्या निकालेंगे, कांच के सापेक्ष, कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक, वायु का अपवर्तनांक। अब कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा, ए एन जी के बजाय क्या हो जाएगा, G N A, G N A, कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक। इसके लिए क्या हो जाएगा, अब प्यारे बच्चों अब अब होता है साइन आई, परंतु आई के स्थान पे अब ये वाला एंगल काम कर रहा है प्यारे बच्चों, ये आपतन कोण हो गया आर, तो यहां आ जाएगा साइन are, तो आर यहां लिख देंगे, आई के स्थान पे आर हो जाएगा, और जो आपतन कोण था वो अपवर्तन कोण का काम करने लगा है, यहां साइन आई हो जाएगा। समीकरण नंबर दो हो गए। ठीक, समीकरण एक और दो का गुना कर देते हैं, समीकरण एक गुने दो, तो देखिए जैसे ही समीकरण एक का गुना करेंगे तो यहां आएगा ए एन जी गुणे जी एन ए, इन दोनों पक्षों का गुना किए, अब इन दोनों पक्षों का करिए, तो साइन आई बटे साइन are ये पोर्शन इंटू साइन are बटे साइन आई। अब आप देखिए ये इनसे ये इनसे ये इनसे, मतलब एक आ गए, तो हम लिख सकते हैं यहां पर ए एन जी बराबर सॉरी ए एन जी गुणे जी एन ए बराबर क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। अगर हम जी एन ए को इधर कर दे तो गुना में तो इधर जाएगा भाग में, तो ए एन जी बराबर एक बटे जी एन ए आ जाएगा, एक बटे क्या आ जाएगा जी एन ए। तो ये चीज क्या बता रहा है, ये चीज प्रकाश की उत्क्रमणीयता को ही तो व्यक्त कर रही है कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कांच के सापेक्ष वायु के अपवर्तनांक के व्युत्क्रम के बराबर होता है। एक बटे है ना, तो व्युत्क्रम हो गया ना प्यारे बच्चों। देखिए वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कांच के सापेक्ष वायु के अपवर्तनांक के व्युत्क्रम होता है, यही है फार्मूले के रूप में प्यारे बच्चों। बात करते हैं प्यारे बच्चों स्पेशल केस में, यदि यदि माध्यम केवल यहां दो थे, एक वायु और कांच थे, यदि माध्यम तीन हो जाए तो, यदि माध्यम यदि माध्यम क्रमशः कितना हो, तीन हो, यदि जो माध्यम है वो क्रमशः कितने हो, तीन हो, कौन कौन, वायु, जल और कांच, तीन हो तो क्या होगा, तो फार्मूला हो जाएगा प्यारे बच्चों, अपवर्तन का फार्मूला हो जाएगा किसके सापेक्ष, जल का कांच के सापेक्ष निकालेंगे या किसका निकाल लेते हैं, तो जल का कांच के सापेक्ष, जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक का व्यंजक हो जाएगा ए एन ए एन जी बटे हो जाएगा ए एन डब्ल्यू। यानी हम अगर तीन माध्यम लेंगे, यदि प्रकाश किरणें तीन माध्यम से होकर गुजरेंगी तब के लिए अपवर्तनांक का व्यंजक क्या हो जाएगा, डब्ल्यू एन जी मतलब जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक होगा वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बटे वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक। ये रहा प्यारे बच्चों प्रकाश की उत्क्रमणीयता संबंधित टॉपिक। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उम्मीद है कि आपको पूर्ण रूप से समझ में भी आया होगा। अब हम बात करते हैं आगे की टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। प्यारे बच्चों हमारी नेक्स्ट टॉपिक है अपवर्तनांक का प्रकाश की चाल से संबंध। अपवर्तनांक का प्रकाश की चाल से क्या संबंध होता है, और यहाँ इस टॉपिक से आपके एग्जाम में चाहे हाई स्कूल वाले हो चाहे इंटर वाले हो, एक नंबर दो नंबर का क्वेश्चन पक्का बनता है प्यारे बच्चों, तो आप ध्यान से देखिएगा। अपवर्तनांक की सबसे पहले बात कर लेते हैं। यदि हम अपवर्तनांक की बात करें तो थोड़ी सी एक परिभा फार्मूला लिखना चाहते हैं, आप उससे थोड़ा सा समझिएगा अपवर्तनांक की परिभाषा को। तो अपवर्तनांक बराबर होता है किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक, चाहे जिसका माध्यम हो, अपवर्तनांक बराबर होता है निर्वात निर्वात या वायु की बात कर लें, निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल, में प्रकाश की चाल, निर्वात या वायु में प्रकाश की जो चाल होती है वो पूरे के बटे होती है। ये क्या बता रहा, अपवर्तनांक बराबर है निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल, यानी निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल और माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात ही अपवर्तनांक कहलाता है। एक बार फिर से, निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल और माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को ही अपवर्तनांक कहते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, अपवर्तनांक को प्यारे बच्चों हम एन से व्यक्त करते हैं। निर्वात या वायु हो प्रकाश की चाल क्या होती है, सी है, और माध्यम में प्रकाश की चाल वी मान लें तो जो व्यंजक हो जाता है वो हो जाता है n equal to C upon V, n equal to C upon V, जहां सी प्रकाश की चाल है और वी माध्यम में प्रकाश की चाल है जिस माध्यम में प्रकाश के लिए जा रही है। अब हम कुछ और टॉपिक की चर्चा करते हैं। अगली टॉपिक क्या है, जैसे इसी से रिलेटेड है वो अगला। अगर हम बात करें प्यारे बच्चों वायु के सापेक्ष किसका, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। किसकी चर्चा करें, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। चलिए।
अब ध्यान दीजिए, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। अब इसे हम कैसे लिखेंगे, वायु के सापेक्ष मतलब ए एन जी, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक का व्यंजक क्या होगा वो ध्यान दीजिए, हो जाएगा वायु में प्रकाश की चाल, किसमें, वायु में प्रकाश की चाल सी बटे माध्यम में प्रकाश की चाल, तो माध्यम कौन है, जी है, यानी ग्लास है, तो वी जी यानी कांच में प्रकाश की चाल। समीकरण नंबर एक बना लो भैया, कोई दिक्कत किसी को नहीं होना चाहिए। अब हम क्या निकालते हैं, अगली पॉइंट, वायु के सापेक्ष कांच निकाले थे, अब निकालेंगे वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक। वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, जल का अपवर्तनांक। चलिए वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा, ए एन डब्ल्यू, वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा, निर्वात में प्रकाश की चाल बटे क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, बटे हो जाएगा जल में प्रकाश की चाल, मतलब वी डब्ल्यू। समीकरण नंबर दो। प्यारे बच्चों समीकरण एक और दो को हम क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। समीकरण एक बटे समीकरण दो, दो को समीकरण एक से भाग देते हैं, तो समीकरण दो बटे समीकरण एक, ठीक। अब समीकरण दो क्या है, ये है ए एन डब्ल्यू, और समीकरण एक क्या है, ए एन जी बराबर समीकरण दो क्या है, सी अपान वी डब्ल्यू पूरे के बटे सी अपान क्या है, वी जी है, ठीक। अब सी से सी क्या हो जाएगा कैंसिल, we जी ऊपर पहुंच जाएगा तो आ जाएगा ए एन डब्ल्यू बटे ए एन जी बराबर वी जी ऊपर पहुंच गया और डब्ल्यू नीचे रह ही गया तो वी डब्ल्यू हो जाएगा, तो वी जी बटे क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, वी डब्ल्यू। तो ये आ गए। अब आप यहां से एक फार्मूले में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं प्यारे बच्चों, इसको हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा, इसे हम लिख सकते हैं जी एन डब्ल्यू, इसे हम क्या लिख सकते हैं, G N W, G N W यानी कांच का वायु के साप कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक, कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक, ये व्यंजक आपको प्राप्त होता है। इसको हम करें कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक, इस वाले फार्मूले से ये चीज लिखा गया। इस प्रकार प्यारे बच्चों अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल में जो संबंध थे वो आपके स्क्रीन पे फुल रूप से समझा दिए गए हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा।
हे गाइस, हम लोगों ने अपवर्तन पढ़ लिया, अपवर्तन के नियम पढ़ लिए, अपवर्तन और प्रकाश की चाल में क्या संबंध था वो पढ़ा, प्रकाश की उत्क्रमणीयता पढ़ा प्यारे बच्चों। अब इसी से रिलेटेड लास्ट टॉपिक है अपवर्तन का उदाहरण। अब व्यवहारिक जीवन में आपको अपवर्तन के कुछ उदाहरण देखने को मिलते हैं। उनमें सबसे पहला होता है रात्रि में तारों का टिमटिमाना। अब रात्रि में तारे टिमटिमाते कैसे हैं वो बात आप ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों। जैसे मैंने कहा भाई एक नंबर का अगर प्रश्न पूछा रात में तारे क्यों टिमटिमाते हैं, अगर हम इनका जवाब देंगे तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण जो तारे होते हैं वो टिमटिमाते हैं। तो गाइस देखते हैं कि आसमान में हम मान लेते हैं कि एक समय के लिए केवल दो तारे हैं, परंतु दो तारे तो होते नहीं, असंख्य तारे होते हैं। तो हम मान लेते हैं जो हम लोगों का आसमान है यहाँ पर इसमें दो तारे हैं। अब ये तारे टिमटिमाते कैसे हैं? आप सोचते होंगे लप लुप लप लुप कोई बटन है चालू बंद चालू बंद करता होगा इसीलिए लप लुप कर, ऐसा कोई बात नहीं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। अब आपको पता है ये आपकी पृथ्वी हो गई और ये पृथ्वी पे आप खड़े हुए कोई एक चुन्नू सा इंसान हो गया। अब आप भाई इसका नाम बताइए कि ये इंसान कौन सा है। चलो अब फिर इसके बाद फिलहाल ऐसे करके मान लीजिएगा ये कोई ऐसे थी ना। अब क्या होता है कि ये छत पे बैठी हुई थी और छत पे बैठकर जो है देख रहे थे कि तारे फैमिली के साथ है किसी के साथ भाई बैठा है लड़का है। देखिए अब क्या है, ये इस तारे को देख रहे हैं और ये छोटी सी थी और उसको याद आया तारे क्यों टिमटिमाते हैं। मम्मी से पूछा, पापा से पूछा, तो भाई से पूछा, तो कुछ कुछ नहीं जवाब मिला उनको। फिर उसके बाद बड़ी हुई, पढ़ी लिखी तो पता चला तारे क्यों टिमटिमाते हैं। आइए हम समझ लेते हैं तारे क्यों टिमटिमाते हैं। अब ध्यान दीजिए, मैंने इससे पिछले वाली क्लास में चर्चा किया था कि जो वायुमंडल की विभिन्न परतें होती हैं उनका जो घनत्व होता है वो अलग अलग होता है। हम यहाँ केवल चार परत बनाएंगे प्यारे बच्चों। ये कोई दूसरा परत हो गया, थोड़ा सा इस चित्र को भी मूव कर लेंगे, बाद में बना रहे हैं। और ये कोई तीसरी परत हम इधर ही दिखा दे रहे हैं ये, और ये चौथी परत। ध्यान से देखो, ध्यान से देखना गाइस। अब जैसे जैसे हम पृथ्वी के समीप आते जाते हैं वायुमंडल की विभिन्न परतें गर्म होती चली जाती हैं, अर्थात जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाते हैं उधर की परतें जो कम गर्म होती हैं। यानी और एक बात और, जो जो कम गर्म होंगी वो विरल होंगी और जो अधिक गर्म होंगी वो आपकी क्या होंगी, सघन माध्यम होंगी। यानी प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, अब जब यहां से निकलने वाली ये जो विभिन्न घनत्व की वायुमंडल है, ध्यान देखिएगा प्यारे बच्चों, विभिन्न विभिन्न घनत्व वाले वायुमंडल। अब ध्यान से देखो यहां क्या होता है, जब तारे से चलने वाली प्रकाश किरणें वायुमंडल में प्रवेश करती है, जब तारे से चलने वाली प्रकाश किरणें वायुमंडल में प्रवेश करती है और वायुमंडल के विभिन्न परतों से होकर गुजरती हुई हमारे आंखों तक पहुंचती है, हमारे आंखों तक पहुंचती है, इस इंसान के आंखों तक क्या होती है, पहुंचती है। ठीक, अब क्या होता है, जब ये प्रकाश किरणें यहां से प्रवेश की वायुमंडल के विभिन्न परतों से होते हुए हमारे आंखों तक पहुंचती है, तो जो प्रकाश किरणें होती हैं वो कई परतों से होकर गुजरी रहती है और लगातार उनका अपवर्तन होता रहता है, लगातार वो अपने मार्ग से विचलित होती रहती हैं और इसलिए जो है हम लोगों को लगता है कि तारे जो है टिमटिमा रहे हैं। वास्तव में वो टिमटिमाते नहीं, लगातार प्रकाश का अपवर्तन होता है, लगातार वो अपने मार्ग से विचलित हो जाते हैं। यानी आपको ऐसा लगता है प्यारे बच्चों कि ये प्रकाश किरणें जैसे एक बार यहां से दो प्रकाश किरणें निकली और ये लगातार क्या होती गई प्यारे बच्चों, लगातार विचलित होती गई, लगातार विचलित होती गई, लगातार विचलित होती गई, ये आपको यहां तक दिखाई पड़ी। फिर उसके बाद कुछ देर बाद वही प्रकाश किरणें को हम समझाने के लिए दूसरी प्रकाश किरणें क्या यहां से निकली, ये जो है टिमटिमाते हुए टिम ये जो है लगातार अपवर्तित होते हुए आपको जो है यहां से आती हुई दिखाई पड़ी। यानी प्यारे बच्चों आप इनको ऐसे समझ सकते हो कि जब आप किसी तारे को देखते हो तो तारे से जो आने वाला जो प्रकाश किरण होता है वो विभिन्न वायुमंडल की परतों से होकर गुजरता है और लगातार उसका विचलन होता जाता है, लगातार अपने मार्ग से विचलित होता रहता है, लगातार विचलित होता रहता है, जिसके कारण कभी प्रकाश की चाल ज्यादा हो जाती है, कभी प्रकाश की चाल कम हो जाती है, कभी कम कभी ज्यादा, कभी कम कभी ज्यादा। इसी को तो हम लोग कहते हैं तारे टिमटिमा रहे हैं, इसी को तो कहते हैं ना कभी कम कभी ज्यादा, कभी कम कभी ज्यादा, इसी को हम लोग तारों का टिमटिमाना कहते हैं। तो भैया प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारे क्या होते हैं, टिमटिमाते हैं। अब हम बात करते हैं पानी से भरा तालाब अपेक्षाकृत गहरा कम दिखाई पड़ता है। आइए हम समझते हैं। पहले आज आप लोग इसको जाके देखिएगा कि जब बरसात की सीजन आती है तो जो तालाब आप लोग देखे रहते हैं, जैसे आपके घरों आपके यहाँ के एक टैंक ले लीजिए, बड़ा सा खूब बड़ा सा विशाल सा टैंक, और इसमें जल खूब भर दिया जाए और इस टैंक में खाली भी कर दिया जाए। एक टैंक ले लेते हैं यही सब और इस टैंक को खाली कर देते हैं। तो जब इस खाली टैंक को आप देखते हो तो आपको वो टैंक काफी गहरा दिखाई पड़ता है, परंतु भरे हुए ड्रम को देखो, भरे हुए डिब्बे को देखा जाए तो डिब्बा अपे, इसके अपेक्षा में कम गहरा दिखाई पड़ता है। उसका कारण होता है प्यारे बच्चों, क्यों कम गहरा दिखाई पड़ता है, क्यों जानते हैं? जो सूर्य की आने वाली प्रकाश किरणें होती है, जो सूर्य की आने वाली प्रकाश किरणें होती हैं वो जब जल में प्रवेश करती हैं तो प्रकाश किरणें जैसे जैसे जल में प्रवेश करती जाती हैं वैसे वैसे प्रकाश किरणों का चाल कम होता जाता है, चाल कम होता जाता है, और जिसके कारण जो प्रकाश किरणें होती हैं वो जल के या पृष्ठ के अंतिम लेयर तक नहीं पहुंच पाती, पृष्ठ के अंतिम लेयर तक नहीं पहुंच पाती और उससे पहले ही ये जो जल है लौट आती है, जो आदमी देख रहा होता है उसको दिखाई पड़ने लगता है। इसलिए प्यारे बच्चों ये जो ये जो जल से भरा हुआ टैंक होता है वो इसकी तुलना में वो इसकी तुलना में कम गहरा दिखाई पड़ता है। एक बार फिर से समझ लो यारो, एक बार समझना, बाकी दोबारा खुद आप समझाने लायक हो जाओगे। देखो ये सूरज बाबू हो गए, सूरज बाबू से एक प्रकाश किरणें निकली, जल के अंदर प्रवेश की। अब जैसे जैसे जल के अंदर प्रवेश करती जाएंगी वैसे वैसे प्रकाश की चाल कम होती जाएगी। तो भैया जैसे जैसे ये अंदर गई वैसे वैसे प्रकाश की चाल कम हुई और प्रकाश किरणें जल के अंतिम परत तक न पहुंच पाई, यानी बर्तन के अंतिम पृष्ठ तक नहीं पहुंच पाई और उसी से पहले ये लौट आई और हमारे आंखों को संवेदित कर दी। तो हमारे आंखों को लगा कि ये तो जो ये ड्रम है वो यहीं तक है, परंतु ड्रम की तो गहराई यहाँ तक थी। इसलिए जो है हम लोगों को जो भरा हुआ तालाब होता है, चाहे भरा हुआ ड्रम हो, कोई भी हो, वो हमको कम गहरा दिखाई पड़ता है। वास्तविक में ऐसा नहीं होता प्यारे बच्चों, केवल प्रकाश किरणें तालाब के अंतिम लेयरों तक तो नहीं पहुंच पाती हैं, जिस कारण हम लोगों को लगता है कि प्रकाश जो तालाब है वो कम गहरा है। प्यारे बच्चों ऐसा देखकर, ऐसा सोचकर आप लोग, ठंडी की सीजन चल रही है, तालाब में कूदिएगा मत, खासतौर जब तैरने नहीं आता हो। फिलहाल ठंडी के सत्र में यानी इस महीने में कहीं भी तालाब फुल रूप से भरे नहीं होंगे। ठीक, आप समझ गए होंगे प्यारे बच्चों। अब हम समझते हैं जल में डूबी हुई पेंसिल का मुड़ा हुआ प्रतीत होना। प्यारे बच्चों यही सेम टू सेम वहां भी कारण होता है। जब पेंसिल जो होती है जल में प्रवेश कर जाती है तो क्या होता है कि जो पेंसिल होता है जल में मुड़ा हुआ प्रतीत होना अपवर्तन के कारण होता है, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। अब प्रकाश के अपवर्तन के कारण जल का पेंसिल का मुड़ा हुआ प्रतीत होना वो कैसे होता है प्यारे बच्चों, उसको हम लोग एक आकृति के माध्यम से क्या हो आकृति के माध्यम से समझने वाले हैं। तो गाइस हम बात करते हैं जल में डूबी हुई पेंसिल का मुड़ा हुआ प्रतीत होना कैसे होता है प्यारे बच्चों। उसके लिए हमने आकृति बना के रखा है। ये कोई आपकी पेंसिल है, पेंसिल बहुत पतली है, बहुत लोकल कंपनी की है, इसीलिए बहुत पतली है। ठीक, अब क्या है कि जब ये जो पेंसिल है, आप ऐसे समझिए ये पेंसिल आपने इसमें ऐसे करके डाल दिया, जल में पेंसिल जो है द्रव में डाल दिया, ठीक, तिरछा करके द्रव में डाल दिए। अब उसके बाद ये पेंसिल की नोक हो गई पी और ये हो गई आभासी नोक, जिसे हम पी डैश के दिखा रहे हैं। अब देखिए क्या होता है कि जब पेंसिल को जल में तिरछा प्रवेश कराते हैं, जब पेंसिल को जल में तिरछा डाला जाता है तो पेंसिल के नोक से आने वाली जो प्रकाश किरणें होती हैं, पेंसिल के नोक से आने वाली जो प्रकाश किरणें होती है वो जल से जब बाहर निकलने लगती हैं, या हम कह दें पेंसिल के नोक से आने वाली प्रकाश किरणें लगातार अपवर्तन के कारण, लगातार अपवर्तन के कारण वो अभिलंब से क्या होती जाती है प्यारे बच्चों, दूर हटती जाती है। अभिलंब से क्या होती जाती है, दूर हटती जाती है। यानी आप समझिए ये जो प्रकाश किरणें हैं ये लगातार ऊपर की तरफ जब जाएंगी तो ये अभिलंब से दूर हटती हो, हटती चली जाएंगी। और उसके बाद जब आप इनको देखोगे, जब आप इन आंखों को देखेंगे, या सॉरी इन इस इस पेंसिल को नोक के आप जब देखेंगे, ये प्रेक्षक जो है जब पेंसिल की नोक को देखेगा तो इसको क्या लगेगा कि ये प्रकाश किरणें यहां से नहीं, इस वाले बिंदु से नहीं, बल्कि इस बिंदु से आई आ, दिखाई पड़ा, जिस कारण आपको पेंसिल टेढ़ा दिखाई पड़ता। एक बार प्यारे बच्चों फिर से, पेंसिल की नोक से निकलने वाली प्रकाश किरणें लगातार अपवर्तित होने के कारण प्रेक्षक के आंख तक जब पहुंचती है, लगातार अपवर्तित होते हुए प्रेक्षक के आंख तक जब पहुंचती है तो उसको क्या लगता है कि ये प्रकाश किरणें यहां से नहीं आते हुए यहां से आती हुई प्रतीत हो रही है। क्यों प्यारे बच्चों? क्योंकि ये जल से बाहर की तरफ जब जा रही हैं तो ये लगातार अभिलंब से क्या होंगी, दूर हटती जाएंगी, दूर हटती चली जाएंगी, जिस कारण प्रेक्षक को लगता है कि प्रकाश किरणें इस बिंदु से नहीं आ रही बल्कि इस बिंदु से आ रही है, इसीलिए पेंसिल आपको तिरछा यानी मुड़ा हुआ प्रतीत दिखाई पड़ता है। कभी कभी आप अपने अंगूठे उंगली को डालते होंगे तो यह भी मुड़ा मुड़ा हुआ नहीं, थोड़ा सा मोटा टाइप दिखाई पड़ता होता है ना प्यारे बच्चों। इन सब में अपवर्तन का ही उदाहरण है। I hope प्यारे बच्चों आज की जो वीडियो है, आज की जो क्लास है वो आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ इस वीडियो को जबरदस्त शेयर कीजिए। प्यारे बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में purn aantrik paravartan के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखो और एंजॉय कीजिए प्यारे बच्चों। Thank you all dear student. जय हिंद, जय भारत।